नमस्कार दोस्तों मैं सुनीश शर्मा आपका रक्षम टेक में बहुत-बहुत सुवागत करता हूँ फ्रेंश आज हम बात करेंगे how to download and install GCmob in laptop and pc सबसे पहले फ्रेंश में आपको यहाँ पे एक बात क्लियर कर देता हूँ अगर आपको GCmob app का इस्तमाल अपने laptop या PC पर करना है तो उस condition फ्रेंश आपके पास BlueStack का होना बहुत ही जरूरी है सबसे पहले फ्रेंश आप अपने BlueStack को जो ही यहाँ पे open कीजिए उसके बाद आपने Google Play Store पर जाना है Google Play Store को जैसे ही आप open करेंगे तो वहाँ पे आपने GCmob को सर्च करना है फ्रेंश एप का जो आइकन है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं आपको इसी एप को जो है install पे क्लिक करके इसे install करना है Friends हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल रक्षम टैक को सस्क्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा Friends installation complete होने के बाद आपने इस एप को जो है open करना है Friends जैसे ही आप इस एप को open करेंगे तो तभी आपके सामने कुछ term and conditions आएंगी आपने सब पे जो है agree करना है Friends जैसा कि आप screen पे देख सकते हैं next पे आपने click करना है next पे click करने के बाद में कुछ term and conditions आएंगी उन सब को आपने one by one allow करते जाना है अगर आप अपने CCTV camera mobile app पर देखना जाते हैं तो यहाँ पर आपने camera को select करना है और उसके बाद में आपने friends यहाँ पे next पे जो है click करना है जैसे ही आप next पे click करेंगी तो friends आपको जो है GCmob app की main screen मिल जाती है आपको menu में जाना है वहाँ से friends आपने जाना है device manager में जैसे ही आप device manager पे click करते हैं तो वहाँ पर आपको एक camera का icon मिलेगा जिस पे आपने click करना है उसके बाद में friends आपने ok पर click करना है और wide device जो है उसे select करना है और उसके बाद next पे जो है आपने click करना है इसके बाद friends आपने पहले ही option को select करना है उसके बाद friends device name में आप कुछ भी डाल सकते हैं and serial number में आपको divr का serial number डालना है username पासवर्ड जो है आपने divr के ही रखने है उसके बाद friends आप start live preview पे click करके अपने cctv camera अपने laptop या pc पर देख सकते हैं friends हमारा वीडियो देखने के लि बाहू कर दो कर दो दो आप है